हमारे जीवन में हर ग्रह का अपना एक प्रभाव होता है। कुछ ग्रह अच्छे प्रभाव देते हैं तो कुछ बुरे। तो आज हम ऐसे ही एक ग्रह के बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं आरती और आज आपका स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम हेलो पंडित जी में। और हमारे साथ हैं ज्योतिषाचार्य प्रवीण उपाध्याय जी। नमस्कार पंडित जी, आपका स्वागत है हमारे Mradubhashi के खास कार्यक्रम हेलो पंडित जी में।
धन्यवाद आपका।
तो जैसा कि पंडित जी, जो ग्रह होते हैं वो हमारे जीवन को किस तरह से संचालित करते हैं या क्या योगदान रहता है ग्रहों का हमारे जीवन में?
नमस्कार। जैसा आपने पूछा कि ग्रहों का क्या योगदान रहता है हमारे जीवन में, हमारा जो जो जीवन चल रहा है वो ग्रहों की बदौलत ही चल रहा है। जिस समय पर जन्म होता है किसी का, व्यक्ति का, तो उस समय पर जो ग्रहों की स्थितियां रहती है उसी ग्रह की स्थिति के अनुसार व्यक्ति को पूरा अपना जीवन यापन करना होता है। कुछ ग्रह शुभ प्रभाव देते हैं, कुछ अशुभ प्रभाव देते हैं। तो उन ग्रहों की पहचान कर सही का जो उनके शुभ प्रभावों को लेना, अगर कोई किसी ग्रह के कारण कुछ आपको दुष्प्रभाव मिल रहा है, कुछ समस्या आ रही है, तो उनको दूर करना उपायों के द्वारा, इस तरह से ग्रहों का जो है योगदान हमारे जीवन में होता है।
अब जैसा कि आपने बोला अशुभ प्रभाव, तो जैसे एक अशुभ ग्रह सबसे ज़्यादा माना जाता है जो ग्रहों में होता है राहु, तो क्या बताना चाहेंगे कि राहु कब शुभ प्रभाव देता है, कब उसके अशुभ प्रभाव होते हैं? तो आप थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए।
जी, राहु जो ग्रह है, वास्तव में राहु और केतु छाया ग्रह होते हैं। राहु शनि की छाया माना गया है, ये ग्रह नहीं है, ये छाया ग्रह है। ग्रह मुख्यतः साथ ही है, परंतु अभी के जो कलयुग चल रहा है इसमें आप सबसे ज़्यादा प्रभाव देखेंगे। जैसा कि आपने स्वयं ने पूछा कि राहु का ज़्यादा सुना जाता है, क्योंकि ये आकस्मिक ग्रह है, जल्दबाजी करने वाला ग्रह है। राहु का जो मुख्य कार्य होता है वो होता है व्यक्ति को भ्रमित करना, आपकी दिशा से भटकाना, गलत निर्णय करवाना, गलत संगति में पड़वाना, ये चीज़ें राहु के द्वारा की जाती है। अब आपने पूछा कि ये शुभ प्रभाव कब देगा और अशुभ प्रभाव कब देगा। राहु की जो स्थिति होती है, राहु सूर्य और चंद्र इन दोनों को ग्रहण लगाता है, मतलब इन दोनों से प्रबल शत्रुता रहता है। तो यदि राहु इनकी राशि में बैठे हुए हैं, सूर्य की राशि में या चंद्रमा की राशि में, तो निश्चित रूप से बुरे प्रभाव देंगे। शनि राहु के परम मित्र होते हैं। अगर शनि की राशि में बैठते हैं राहु और शनि भी पापी ग्रह है, तो ये नहीं कहा जा सकता कि वहाँ पर राहु शुभ प्रभाव देगा। बहुत कम केसेस ऐसे होते हैं जिसमें राहु बहुत अच्छे फल दे, लेकिन जब राहु अच्छे फल देता है तो व्यक्ति को रंक से राजा और राजा से रंक बनाने की प्रवृत्ति राहु ग्रह की होती है। राहु मुख्यतः तीसरे भाव में, छठवें भाव में, आठवें भाव में सबसे अच्छे फल देने वाला बताया गया है। वहीं बारहवां भाव राहु का सबसे बुरा बताया है।
तो जैसा कि इसका टाइम पीरियड कितना होता है, जैसे शनि की साढ़े साती होती है तो ऐसे राहु का क्या टाइम पीरियड होता है कि उतने टाइम में वो आप जब रहेगा आपकी कुंडली में तो आपको बुरे ही प्रभाव देगा वो?
राहु हर ग्रहों की अपनी एक महादशा होती है, अंतर्दशा होती है। राहु की महादशा 18 वर्षों के लिए जीवन में आती है, पर ऐसा नहीं होता है कि आपको राहु 18 वर्षों के लिए आ गया है तो आपको पूरा जीवन 18 साल आपके खराब कर देगा। उनमें ग्रहों की अंतर्दशा आती है, प्रत्यंतर दशा आती है, सूक्ष्म प्रत्यंतर दशा आती है, तो उन ग्रहों के हिसाब से शुभ अशुभ फल हमें प्राप्त होते रहते हैं। राहु का जो कार्य जैसा मैंने आपको बताया, भ्रमित करना, राहु क्या करवाता है? राहु जातक को सबसे पहले गलत संगति में पड़वाता है। हम जिन 18 वर्षों की बात कर रहे हैं जो राहु की महादशा है, सपोज कि किसी बच्चे की उम्र 19 साल की है, 18 साल की है, इस समय पर यदि राहु की महादशा लगी तो वो कब तक रहेगी? 18 साल में लगी तो 36 साल तक के लिए। यही जो अवधि होती है वो व्यक्ति को सही दिशा चयन करने की, कैरियर की, विवाह की, संतान की, इन सब में उसको ये बड़े-बड़े निर्णय लेने होते हैं। अब अगर कुंडली में राहु अशुभ स्थिति में है, खराब है और 18 वर्ष में उसको राहु की दशा लग गई तो उस व्यक्ति को जीवन से जो चाह थी उससे कुछ कम ही मिलेगा। राहु उसको या तो उसकी संगति बिगाड़ देगा या निर्णय क्षमता को कमजोर कर देगा, गलत निर्णय करवाएगा। इस तरह की स्थितियां, पारिवारिक क्लेश भी राहु काफी हद तक देते हैं।
तो क्या हम राहु से बचने के लिए छोटे-छोटे उपाय कर सकते हैं रत्नों के द्वारा या उपायों के द्वारा कि हम इसे शांत कर सकें?
हर ग्रह का उपाय होते हैं, हर ग्रहों के लिए उपाय किए जाते हैं, लेकिन उपाय का जो निर्धारण है वो कुंडली के माध्यम से ही किया जाता है। अधिकतर चीज़ में आपने सुना होगा कि इस चीज़ का दान दे दो, लाल चीज़ों का दान दो, सफ़ेद चीज़ों का दान दो। इट्स ये टोटल जो निर्भर करता है ये जन्म कुंडली के ऊपर निर्भर करता है। राहु के हम छोटे-छोटे उपायों की, रत्न जो होता है राहु का, सबसे पहले आपको बता दें गोमेद रत्न राहु का होता है, परंतु क्या हमें जन्म कुंडली के आधार पर उसको पहनने की आवश्यकता है या नहीं है, उसका आकलन उस समय पर किया जाता है। परंतु हम यदि राहु की महादशा है और हमको ऐसा लग रहा है कि यार राहु ने हमको कुछ पीछे करके रखा हुआ है, कुछ अशुभ प्रभाव हमको मिल रहे हैं, तो कुछ छोटे-छोटे उपाय हम आपको बताते हैं जिससे आप राहु को शांत कर सकते हैं। जैसे कि <clears throat> हमारे घर के दक्षिण और पूर्व के कोने में, जिसे हम आग्नेय कोण कहते हैं, वहां पर दो मोरपंख लगाएं, पहला। दूसरा, मूली का दान विशेष रूप से करें। तीसरा, शनिवार के दिन किसी भी जरूरतमंद व्यक्ति को तंबाकू का दान करें, जो टोबैको होती है उसका दान करें, बीड़ी सिगरेट आदि का दान करें। उसके अलावा आप <clears throat> राहु के लिए बहते हुए पानी में जौ डालते हैं, जौ को प्रवाहित करते हैं शनिवार के दिन, उससे भी राहु अपना प्रभाव जो है अच्छा देते हैं।
मछलियों को दाना खिलाना, आटा खिलाना, ये भी राहु के उपायों में आता है। इसके अलावा हम और अगर विशेष उपायों पे जाएं तो राहु को मंत्रों के द्वारा, राहु के अठारह हजार जप होते हैं, कलयुग में चार गुना अधिक करने के लिए बताया गया है। तो राहु के बहत्तर हजार जप आप करवा सकते हैं राहु को शांत करने के लिए। इस तरह उपाय करके, और सबसे विशेष कि अगर आपको राहु की महादशा चल रही है तो आपका किचन हमेशा एकदम स्वच्छ होना चाहिए, साफ होना चाहिए, किसी भी तरह का कबाड़ खाना घर में नहीं होना चाहिए। आप जो भोजन करते हैं वो भोजन आप रसोई घर में बैठ कर के करें। राहु की महादशा में निश्चित रूप से आपको राहु के शुभ फल मिलेंगे। एक विशेष ध्यान और रखें कि किचन में कभी भी अंधेरा ना हो। अगर घर के किचन में अंधेरा है इसका मतलब वहाँ पर राहु का वास है। तो इनके शुभ प्रभावों के लिए आप इन उपाय, छोटे-छोटे उपायों को करके राहु को शांत कर सकते हैं।
क्या हम उपाय कर सकते हैं कि जो सारे ग्रह नक्षत्र है वो हमारे फेवर में हो?
राहु केतु पर्यंत जितने भी नौ ग्रह हैं, इन सभी ग्रहों की अलग-अलग उपाय होते हैं। कुंडली में हमें देखना होता है कि हमें कि तीन प्रकार के ग्रह होते हैं। कुछ होते हैं योगकारक ग्रह, कुछ होते हैं अकारक ग्रह और कुछ होते हैं तटस्थ ग्रह। कुंडली से हमको किस ग्रह की जरूरत पड़ रही है, किसकी महादशा चल रही है या कौन सा ग्रह हमारे लिए अच्छा कर सकता है। अगर हमें शादी के लिए दिक्कत आ रही है तो हम वो पर्टिकुलर ग्रह को उठाएंगे। अगर नौकरी व्यापार में दिक्कत आ रही है तो हम उस ग्रह को लेंगे। अगर संतान से लेकर रिलेटेड आ रही है तो उसको लेंगे। कर्ज से, धन से लेकर के परेशानी है तो उससे संबंधित ग्रहों को उठाएंगे। पर जो आपने प्रश्न पूछा कि सभी ग्रहों को संतुलित करने के लिए सबसे उत्तम उपाय है आप अपने माता-पिता की सेवा करें, माता-पिता का आशीर्वाद लें, अपने कर्म अच्छे करें, कोई भी ग्रह आपका कुछ नहीं बिगाड़ेंगे, आपको हमेशा शुभ प्रभाव ही देंगे। यदि आप कर्म अच्छे करते हैं तो शनि आपसे हमेशा प्रसन्न रहेंगे। और हर ग्रह का संबंध किसी न किसी रिश्ते से है। जैसे सूर्य पिता से संबंध रखते हैं, आप पिता की सेवा करें, पिता का आशीर्वाद लेते रहें, उनके आदर्शों पर चले, उनकी बात को माने तो सूर्य आपसे जो है प्रसन्न रहेंगे। चंद्रमा माता से कारक हैं तो आप माता का आशीर्वाद लें, माता की सेवा करें तो चंद्रमा आपसे प्रसन्न रहेंगे। मंगल भाई का कारक है, आप अपने भाइयों से संबंध अच्छे रखें, मधुर रखें तो आपको मंगल के प्रभाव अच्छे मिलेंगे। बुध जो है वो आपकी बहन, बुआ, बेटी आदि के कारक है, तो आप इनसे अच्छे संबंध रखेंगे तो बुध के अच्छे प्रभाव मिलेंगे। गुरु जो है आपके घर में उपस्थित बड़े बुजुर्ग जितने भी हैं, बाहर के भी, आप उनका सम्मान करेंगे, उनके आशीर्वाद लेंगे, अपने गुरु का आशीर्वाद लेंगे तो आपको बृहस्पति ग्रह के शुभ प्रभाव मिलेंगे। शुक्र आपकी पत्नी है, स्त्री है, समस्त स्त्रियां शुक्र हैं। आप स्त्री जाति का सम्मान करें, अपनी पत्नी का सम्मान करें, किसी को भी अपशब्द ना बोलें तो शुक्र आपसे प्रसन्न रहेंगे। शनि आपके नीचे तबके के जितने भी लोग हैं, अगर आप एम्प्लॉयर हैं तो आपके एम्प्लॉय, और आप जिस भी श्रेणी में हैं उससे नीचे श्रेणी के जितने भी लोग हैं, मजदूर हो गए, जो स्वीपर्स आदि हो गए और जो नीचे चतुर्थ श्रेणी में काम करने वाले लोग हो गए, आप उनको प्रसन्न करेंगे तो शनि आपसे जो है प्रसन्न रहेंगे। राहु भी दादा के कारक ग्रह हैं, आप दादा की सेवा करें, और केतु जो है वो आपके नाना जी के कारक ग्रह हैं। तो हर ग्रह किसी न किसी प्रकार के रिश्तों से जुड़ा हुआ है, इसीलिए सलाह यही दी जाती है कि आपके जितने भी रिश्ते बने हुए हैं आप उन रिश्तों को मेंटेन करिए। आप किसी भी प्रकार का कोई ईगो, द्वेष इत्यादि अपने रिश्तेदारों से, समाजजनों से ना रखें, सारे ग्रह आपके अनुकूल होंगे। आपकी बहन, आपकी बेटी, आपके बुआ आदि आपको आशीर्वाद दे रही तो आप ऑलरेडी बुध का अच्छा प्रभाव ले रहे हैं। आपके माता पिता आपसे प्रसन्न हैं तो आप सूर्य और चंद्र का प्रभाव ले रहे हैं, और ये दो ग्रह तो प्रत्यक्ष दिखने वाले होते हैं, सूर्य और चंद्र। इस तरह से इनको प्रसन्न किया जा सकता है।
जैसे माना जाता है कि हर ग्रह के अपने एक इष्ट देवता होते हैं, तो राहु के क्या है कि हम उन्हें प्रसन्न करें तो राहु हमारे फेवर में सारे फल दें, तो ये भी आप उपाय।
बिल्कुल, देखिए राहु की प्रसन्नता के लिए सरस्वती माता की आराधना सबसे विशेष तौर पर बताई गई है। आप सरस्वती माता की जितनी आराधना करेंगे राहु आपसे उतना प्रसन्न रहेगा। इसके अलावा सभी ग्रहों के लिए भगवान श्री सांब सदाशिव शंकर जी की आराधना करें, सभी ग्रह आपके अनुकूल ही रहेंगे, बशर्ते कि आपके कर्म अच्छे हो, आपकी भावना अच्छी हो।
धन्यवाद पंडित जी, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमसे साझा करने के लिए।
जी धन्यवाद।
हेलो पंडित जी के खास कार्यक्रम में आज बस इतना ही। हमें दीजिए इजाज़त, हम फिर मिलते हैं नए विषय के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए Mradubhashi.